वेलकम टू टेक एशपर्ट साउथ कुरे की दिगर जो टोंबाइल कमने युंडाई ने साल 2009 में हैब्रीट नोच की थी वरतमान समय में कमनी की लाइनप में आदा दर्जन से भी जादा हैब्रीट और यॉलेक्टिक कारे हैं बलकि इसमें लगे solar piner की मनदर से कार में लगी बेटरी चारज होती है। Hyundai के अनुसार कार में लगे solar piner से इसकी बेटरी एक दिन में 30-60 परसंद तक चारज हो सकती है। अगर इस सोलार प्रिने से कार हो जाना 6 गंटे चार्ज होगी तो साल भर में 1300 किलियमड़ तक अथिरिक्त माइलेज देगी यानि सोनाटा हैब्रिट का सोलार रूफ एरियंट बड़ा गेम चेंजर नहीं है मगए सबसे महतुपूर्ण बात यह है कि इससे कार का उत्सरजन एमिशन कम होगा युन्डे ने कहें कि सोलार रूफ ने एक नहीं राह खोली है जिससे आने वाले समय में गारी चलाने के लिए फोसिल फ्यूल यानि पेट्रोल डिजल की ज़रुवत नहीं पड़ेगी सोलार रूफ वाली युन्डे सोलार रूफ वाली युन्डे सोलार रूफ कार को फिलहर कोरिया में बेचा जा रहा है जल्दे इससे उत्तरी अमेरिका की बासर में उतारा जाएगा दूसरे देसों में इससे नहीं पेश किया जाएगा हलांकि आनेवाले सालों में कमने की दूसरी हाइब। और इलक्टीक कारों पर सोलार रूप देखने को मिल सकता है। सोनाटा हाइब। सोलार पीनल रूप के साथ आनेवाली कमने के पहली कार है। साथ इसमें Active Shift रे कंट्रोलर का फिचर भी दिया जाएगा। सोनाटा हैब्रिट में लगी सोलार पिनल रूफ कार की बेटरी को चार्ज करने में मदद करेगी युन्डाइ की मताबिक कार जितनी देत धूप में रहेगी बेटरी उतनी जल्द ही चार्ज होगी युन्डाई के मताबिक बैटर्य को फुल चार्ज होने के लिए कम से कम 6 घंटे का वक्त दी चाहिए जिसके बाद ये कार 1300 किमी तक की रेंज तई कर सकेगी कार की छट पर 16 पिनल मिलेगे जो विंड शिल्ड के उपर से लेकर पीछे की विंडो तक फेले होंगे हलाके हाइबरिड वर्जन को फिलाल भी दक्षरेंड कोरिया में ही लौच किया गया है लेकिन उम्मीद है कि जल्दी अमेरिका समेथ बाकी देशों में ही पहुँचेगा वहीं इसके एक्टिव शिफ्ट कंट्रोल टेक्नलोजी की बात करे तो ये फिचा हाइबरिड कंट्रोल यूनिट की स्पीड और ट्रास्पिसर्ण को कंट्रोल करेगा वहीं इसे गेर शिफ्ट टाइम में भी 30 फिजदी की बचात होगी हाइबरिड सिस्टम में लगी इलेक्टि मोटर 38 के डवली की पावर और 205 अम का टोर्क देगी सोनटा में फ्रंट रडर, फ्रंट व्यू के मेरा सेंसर, लेन फोलो असिस्ट का फिचर मिलेगा जो इस्टियरिंग को आटोमेटिकल एज़ेस्ट करके लेन के सेंटर में ले जाएगा गोर तलबी के लेन फोलो असिस्टम सिटी और हाइवे के सड़ोकवा पर 0-145 किमी प्रति घंटे के रफ्तार पर ही काम कर सकता है एवर ब्राइट सोलार पावर मिनी लेक्टिक बस फोरें ट्रेट कोर्परेल इमिडेट कमनी एवर ब्राइट ने एकोमर्स वेब साइट पर अपनी सोलार पावर मिनी लेक्टिक बस पेश की है ये कमनी साल 2003 में इस्तापित की गई थी जो 10 सालों से सस्थी लेक्टिक कार बेचती है एवर ब्राइट दुनिया में बहुत लोग परिया है विशेश रूप से अफरीका, यूरोपियन और एशेय देशों में कार बेचती है ये एक ऐसी मिनी बस है जिसमें 8 से 10 लोगों के बेचने की सुवीदा है इस मिनी बस की सीट को फोल्ड भी किया जा सकता है एवर ब्राइट मिनी बस को इलेक्टिक के साथ सोलर पाउसे भी चलाए जा सकता है इसकलाव इस मिनी बस में सोलर चीप्स, फ्लेक्सिबर सोलर पेनल लगाई गई है जिसके मदद से इस कार की बेटरी को दूप में भी चार्ज किया जा सकता है Everbright Minibus में इंटर होने के लिए पीछे का डोर्स यूज़ किया जाता है इस Minibus में 3 डोर्स दिया गये हैं जिसमें फरण में 2 डोर्स और रियर में सिंगल डोर्स दिया गया है कार के रियर डोर्स से ही आप अंदर और बाहर जा सकते हो Minibus के फ्रंट में LED हेडलाइट्स और रियर में LED टेलाइट्स दी गई है पावर और स्पेसिफिकेशन के बात करे तो इस बस में 5 के लेक्टी मोटर दी गई है Minibus को 40 किलेमेट अपरते घंटे की टोप स्पीड से दोड़ा सकते हो Everbride Minibus में 60V and 100H की लिथियमाइन बेटरी दी गई है जिससे एक बाल फुल चार्ज करके 120 किलेमेटर तो नोनिस्टो ब्राइट ले सकते हो Everbride Minibus को 220V से चार्ज करोगे तो Minibus की बेटरी को 8-10 घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है Breaking System की बात करे तो Minibus के front में disc और rear में drum brakes दिया गया है Dimension की बात करे तो Minibus की length 3200 mm, width 1400 mm और height 1700 mm दी गई है खास बत यह है कि इस Minibus में air conditioner के साथ mileage in larger भी दिया गया है कीमत की बात करे तो इस Minibus को Alibaba e-commerce website से 33,000 से लेकर 5,000,000 रुवे में खरीच सकते हो अगर आप इस Minibus को बीना solar power के खरीचते हो तो इस बस को 3,60,000 जरुवे में खरीच सकते हो Everbright Electric Solar Car Foreign Trade Corpollet Immediate Company Everbright ने e-commerce website पर अपनी solar power electric bus के साथ कार को भी पेश किया है यह एक low speed electric car है यह कार दिखने में भी smart और चलने में भी smart लगती है खास बत है कि इस कार को electric के साथ solar power से भी चलाया जा सकता है Everbright कार के रूफ़ पल फ्लेक्सिबर solar panel लगी हुई है जिसे दूप में चार्ज किया जा सकता है Everbright कार में 5 seats दी गई है जिसमें 5 लोग आसाने से सफर कर सकते है इस कार में 5 लोग दिया गया है Dimension की बात करे तो इस कार की length 3480 mm, width 1550 mm, height 1550 mm और 2206 mm विल बेस दिया गया है Everbright का का कर बवेट 674 kg दिया गया है Everbright कार के front में LED headlight और rear में LED tail lights के साथ folder rear view mirrors दिया गया है Power or Respecification की बात करे तो इस कार में 3.5 KW की elective motor दी गई है Everbright कार को 50 km अपरती घंटे की top speed से दोला सकते हो इस कलाव इस कार में 60 V 800 A.S की lithium-ion बेटरी दी गई है जिससे एक बलफुल चार्ज करके 300 km तो 900 ब्राइट ले सकते हो Braking system की बात करे तो इस कार के front and rear में hydraulic disc brakes दिया गया है इस कार में aluminum alloy wheels hub-yacumetize दिया गये है Everbright कार में liquid crystal combination dashboard दिया गया है जिसमें speedometer और battery level जैसे जानकारी देख सकते हो Features की बात करे तो इस कार में warm air difference system, MP5 in car touchscreen, trigger EVS image, sunroof, MP4 player, USB port, Bluetooth hands-free car kit, MP3 music player, fold rear view mirrors और luggage के रिया जिससे features देख गये है इसके लावाँ इस कार में 3. safety belt, front glass double wiper और mileage enlarger दिया गया है Color option की बात करे तो ये कार पांच colors जैसा की red, silver, yellow, blue और white colors में available है कीमत की बात करे तो इस कार को 33,000 से लेकर 3,000,000,000 की बीच Alibaba e-commerce website से खरे सकते हो तो दोस्तों रहती टोप 3 original price electric solar power car वीडियो बसे ने तो लाइक कर दीजिए और भी तक आपने हमारी चेरार टेक एस प्रोटर को सबस्राइब नहीं किया तो प्लीज सबस्राइब कि लिजए टेक केर बाई